हाँ जी मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप सब? क्या है होप एकदम मजे में हो गए आप सब। आज की वीडियो के टाइटल और थंबनेल से आपको पता तो चल ही गया होगा किस बारे में है ये वीडियो। आज सुबह ही जॉन प्रॉसर ने एक वीडियो रिलीज किया है जहां पे उन्होंने काफी सारी बातें की हैं नए MacBook Air के बारे में, तो उसी के ऊपर है आज की वीडियो। उनकी इंग्लिश में वीडियो थी, बेसिकली उसी वीडियो को मैंने हिंदी में ट्रांसलेट किया है और आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूँ। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक चीज के बारे में बात करते हैं, वो है नए प्रोडक्ट्स का रिव्यू कब आने वाला है, वीडियो कब आने वाली है। तो अगर आपको नहीं पता, एप्पल के तीन नए प्रोडक्ट्स हैं जो आने वाले हैं नेक्स्ट दो हफ्तों के अंदर अंदर। पहला है iMac, दूसरा है iPad Pro और तीसरा है Apple TV। अब ये तीनों जो प्रोडक्ट्स हैं पब्लिक को कब मिलेंगे एग्जैक्ट डेट्स नहीं पता है। प्री ऑर्डर 30 तारीख को मैंने कर दिए थे, बट यहाँ पे पंगा क्या है कि वहां पे लिख के आ रहा है 21 से 28 मई के बीच में कभी भी आ सकता है। और जो डिलीवरी वाली डेट है अगर हम जॉन प्रॉसर की ही माने तो वो है 21 मई। तो अभी कुछ भी पता नहीं है प्रोडक्ट्स कब मिलेंगे, बट आप 21 से 27 के बीच में किसी भी दिन वीडियो एक्सपेक्ट कर सकते हो। बट ये सिर्फ नॉर्मल लोगों के लिए, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो Youtubers हैं, जो एप्पल के साथ काम करते हैं, उनके पास ऑलरेडी ये जो प्रोडक्ट्स हैं पहुंच गए हैं। और जॉन प्रॉसर ने आज ही डेट्स रिवील की हैं किस दिन वीडियो आप देख पाओगे iMac और iPad Pro की। तो iMac की जो वीडियो है वो मई 18 को सुबह 6 बजे पैसिफिक टाइम जोन की मैं बात कर रहा हूँ, लॉस एंजलिस की, आप देख पाओगे। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो 18 मई को ट्यूसडे शाम को 6:30 बजे आपको वीडियो मिल जाएगी iMac की। और ये जो वीडियो है ये आप एक्सपेक्ट कर सकते हो सारे ही बड़े Youtubers के चैनल पे, MKBHD, your average consumer, Crystal, iJustine और, और भी बहुत सारे हैं, अब सबके नाम तो मैं नहीं ले सकता, रिने रिची हो गए, इन सब के चैनल पे आपको वीडियोस मिल जाएंगे। और उसके नेक्स्ट डे पे ही 19 मई को आएगी iPad Pro की वीडियो जो 12.9 इंच वाला है, उसकी वीडियो आएगी 19 मई को सेम टाइम। तो iMac की जो वीडियो है वो है 18 मई को शाम को 6:30 बजे इंडिया टाइम की मैं बात कर रहा हूँ। और 19 मई को आ जाएगी iPad Pro की वीडियो सारे ही बड़े Youtubers के चैनल पे शाम को 6:30 बजे वेंसडे वाले दिन आएगी iPad Pro की वीडियो। और बाकी जितने भी नॉर्मल Youtubers हैं हम सब की जो वीडियोस हैं वो 21 तारीख के बाद ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि 21 तारीख को ही इंडिया में भी डिलीवरी स्टार्ट हो रही है। अब काफ़ी जगह पे डिलीवरीज जो है वो बंद है, आपको पता है सिचुएशन कैसी है उसकी वजह से ही। बट अगर मैं अपनी बात करूँ तो इंडिया में जब 22 तारीख होती है तब यहाँ पे 21 होगी, क्योंकि लॉस एंजलिस का जो टाइम जोन है वो ऑलमोस्ट 12-13 घंटे पीछे है। तो आप मेरी जो वीडियो है वो रात को काफ़ी लेट 21 तारीख को एक्सपेक्ट कर सकते हो या फिर 22 तारीख को, अगर 21 को रिलीज होता है, क्योंकि 21 से 27 लिखा हुआ है तो अभी कुछ भी एग्जैक्ट नहीं है। बट अगर होता है 21 को रिलीज तो 21 की रात को या फिर 22 की अर्ली मॉर्निंग को आप एक्सपेक्ट कर सकते हो मेरी वीडियोस इन प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो चलो ये तो हो गए प्रोडक्ट्स की बात। अब बात करते हैं नए MacBook Air की। अब ये जो चीज़ है मैं इसको कवर करना नहीं चाहता था क्योंकि ज़्यादा लोगों को इंटरेस्ट नहीं होता है, बट आज सुबह से Instagram पे काफ़ी मैसेज आए और मैंने भी वीडियो देखी तो सोचा यार वीडियो बना लेते हैं। काफ़ी दिनों से ऐसी कोई भी न्यूज़ वाली वीडियो नहीं बनाई और इस बार जो न्यूज़ वाला सीजन है ना वो थोड़ा ठंडा है, इतने ज़्यादा र्यूमर्स आ नहीं रहे इस बार। यूजुअली बहुत ज़्यादा लीक्स होते हैं बट इस बार बहुत कम कम है, बट जो भी हैं अच्छे लग रहे हैं। तो सबसे पहले अब बात करते हैं MacBook Air की, और इस पॉइंट से लेके एंड तक जो भी मैं बात बता रहा हूँ यहाँ पे कुछ भी फिक्स्ड नहीं है क्योंकि अभी प्रोटोटाइपिंग स्टेज के ऊपर है MacBook Air। और ये M2 वाला MacBook Air होगा। अभी तक जो MacBook Air आपको मिल रहा है वो है M1 processor वाला, जो एप्पल का अपना प्रोसेसर है। और हम सबको पता है एप्पल अभी काम कर रहा है M2 line के ऊपर, M2 processor जो उनके हैं। M2 वाला जो MacBook Air है इसके रिलीज होने की जो डेट है वो 2022 या 2023 है, एग्जैक्ट डेट नहीं पता। एक बार फिर से कह रहा हूँ प्रोटोटाइपिंग स्टेज के ऊपर है। और अगर जॉन प्रोसर की माने तो अब यहाँ पे जो नए MacBook Air होंगे ये सेम कलर्स में रिलीज करेगा एप्पल, जैसे हमें मिल रहे हैं iMac लाइनअप के अंदर। फोटोज आप अभी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, तो अगर ऐसा होता है तो मजा बहुत आने वाला है, क्योंकि बहुत ही कूल कूल यहाँ पे डिजाइन हमें मिलेगा। और MacBook Air जो है सबकी पहली चॉइस होती है, क्योंकि बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे ये वाले जो लैपटॉप्स हैं वो आते हैं। बहुत ज़्यादा पतला हो गया है MacBook Air, एक बार आप फोटोज देखो, मैं, मैंने भी वीडियो देखी है तो मैं भी सोच रहा था इतना स्लिम कैसे, बट आपको पता है क्योंकि MacBook Air के अंदर फ़ैन वगैरह तो ऑलरेडी नहीं है, तो अब बहुत ज़्यादा पतला हो चुका है। और अब आप मुझे कमेंट्स में बताओ आपका क्या सोचना है ये कलर्स के ऊपर, आप कलर्स वाले चाहते हो या आपको जैसा अभी स्पेस ग्रे और सिल्वर आता है वही पसंद है। और यहाँ पे कुछ और डिटेल्स भी जॉन प्रोसर ने शेयर की हैं। तो, तो सबसे पहले जो जॉन प्रोसर ने रिवील किया कि यहाँ पे एक्चुअल फोटोज उन्होंने नहीं डाली हैं, बट उनके पास एक्चुअल फोटोज हैं। अब ऑब्वियसली सिक्योरिटी कंसर्न की वजह से ओरिजिनल फोटो तो वो नहीं डाल सकते, तो उन्होंने रेंडर तैयार किया है और बिल्कुल ऐसा ही नया दिखने वाला है MacBook Air। अब यहाँ पे उन्होंने सिर्फ टॉप और बॉटम देखा है, बाकी जो डिटेल्स हैं वो पिक्चर्स उन्हें नहीं मिली हैं, तो उन्होंने अपने पास से ही कुछ चीज़ें यहाँ पे डाली हैं। जैसे कि अभी जो आप स्क्रीन देख रहे हो यहाँ पे वाइट बेजल्स होंगे, ये श्योर है, बट स्क्रीन का क्या साइज होगा, कितने बड़े बेजल्स होंगे, इसके बारे में कोई भी आइडिया जॉन प्रोसर को नहीं है। बट उन्होंने अपने एस्टिमेट से ये स्क्रीन यहाँ पे दिखाई है जो आप अभी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो। और उसके साथ ही जॉन प्रोसर के जो सोर्स हैं जहां से उनको न्यूज मिलती है, उनके हिसाब से उन्होंने ब्लू MacBook Air जो है वो खुद देखा है और उनका कहना है कि उन्होंने ग्रीन भी देखा है, बट उनके पास उसकी पिक्चर नहीं है। बट आप ग्रीन वाले MacBook Air की पिक्चर अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो। यहाँ पे इस MacBook Air के अंदर हमें सिर्फ दो USB-C ports मिलेंगे, इसके अलावा कुछ भी नहीं अगर हम पोर्ट्स की बात करें। और उसके साथ ही बॉटम की अगर हम बात करें तो यूजुअली क्या होता है, एप्पल जो है चार रबर फीट देता है चारों कोनों पे, बट इस बार अगर हम इस रेंडर की माने, अगर हम इस लीक की माने, ये सारे रबर फीट जो है इनको हटा दिए गए, इसकी जगह पे एक वर्टिकल स्ट्रिप है। ये मुझे नहीं लग रहा कि ऐसा होगा, क्योंकि इससे पहले एप्पल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और वर्टिकल स्ट्रिप देखने में भी बहुत अजीब लग रहा है। अब I don't know आपको क्या लगता है, ऐसा हो सकता है या नहीं, मेरे हिसाब से तो नहीं होगा। और उसके साथ ही यहाँ पे जो है कीबोर्ड जो है उसका साइज भी थोड़ा सा चेंज हुआ है। यहाँ पे अब आपको नए MacBook Air के अंदर फुल साइज फंक्शन कीज मिलेंगी, छोटी छोटी वाली नहीं जैसे अभी मिलती हैं। उसके साथ ही ये भी जॉन प्रोसर ने अपने पास से ही डाला है। यहाँ पे आपको एक फिंगरप्रिंट रीडर भी दिख रहा होगा जैसा हमें नए iMac के कीबोर्ड के अंदर मिलता है। और इसके अलावा हमें पता ही है जो प्रोसेसर है वो होने वाला है M2 processor. Releasing date मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, बट जॉन प्रोसर की माने तो 2022 या 2023 हो सकता है रिलीज डेट, क्योंकि अभी लास्ट ईयर ही MacBook Air आया है, इतनी जल्दी एप्पल रिफ्रेश नहीं करेगा, क्योंकि एप्पल का जो दो साल वाला साइकिल है जहाँ पे वो जितने भी उनके इंटेल वाले लैपटॉप्स या इंटेल वाले कंप्यूटर्स हैं उनको स्विच कर रहा है ए आर एम प्रोसेसर्स के ऊपर, तो बाकी पे शायद ज़्यादा फोकस होगा। तो 2022 या 2023 में हमें ये वाला MacBook Air देखने को मिलेगा। और अब ये है सारे के सारे लीक्स एंड फोटोज जो अभी आपने देखे। अब आप मुझे बताओ आपका क्या रिएक्शन है इसके बारे में। अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे ब्लू वाला और जो ग्रीन वाला MacBook Air है बहुत पसंद आया। अब आपके कॉमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। वीडियो को ज़्यादा नहीं खींचते हैं, यहीं पे करता हूँ वीडियो को खत्म। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।